ये न्यूनतम कोटा हो गया। लेकिन आजकल इस पद्धति में थोड़ा सुधार है, उसमें कुछ बदलाव किया गया है, क्योंकि कई बार देखा गया कि बल्कि क्या अधिकतर ये देखा गया कि इसमें शुद्ध परिणाम या सही परिणाम नहीं निकले। तो वो सुधार क्या है? आजकल एक दूसरी पद्धति प्रयुक्त की जाती है। इस पद्धति को डूप विधि कहा जाता है। डूप डूप विधि को मैंने ऊपर आपको बताया है। और ये डूप नाम कहाँ से आया? डूप एक विचारक के नाम से है, जिसने हेयर के सिद्धांत में कुछ परिवर्तन किया है, कुछ संशोधन किया है। मैं परिवर्तन नहीं कहूँगा, ये थोड़ा सा इसमें संशोधन, हल्का बदलाव है। तो हेयर पद्धति में सुधार ड्यूप पद्धति बनी। और सुधार क्या है? यदि चुनाव में निर्वाचित होने वाले व्यक्तियों की संख्या विषम हो, तब ये वाली पद्धति बहुत काम की होती है। विषम होने पर निर्वाचित होने वाले प्रतिनिधियों की विषम संख्या होने पर ड्यूप पद्धति बड़ी काम की है। ये क्या है ड्यूप पद्धति? कुल डाले गए मतों की संख्या बटे निर्वाचित होने वाले प्रतिनिधि प्लस एक, और फिर इस कुल का एक और प्लस एक। अर्थात यदि हम एक लाख पचास हजार वोट और पाँच सीटें की बात करें तो क्या होगा? एक लाख पचास हजार बटे नौ प्लस एक, निर्वाचित प्रतिनिधि की संख्या यदि हम नौ माने तो नौ प्लस एक whole plus one equal to पंद्रह हज़ार। अर्थात यदि हम कहें कि निर्वाचन क्षेत्र में कुल एक हजार लाख पचास हजार मत डाले गए और निर्वाचित होने वाले प्रतिनिधियों की संख्या नौ है, पाँच नहीं नौ इस बार विषम संख्या है, तो नौ धन एक यानी दस हो गया। तो एक लाख पचास हज़ार को दस से हम भाग देते हैं तो परीक्षा तो भागफल क्या आया? भागफल आता है पंद्रह हज़ार। उसमें फिर एक जोड़ दें तो कुल संख्या क्या हुई? पंद्रह हज़ार एक। अर्थात इस पद्धति से चुनाव कराने पर और इसमें ड्यूप पद्धति अपनाने पर उम्मीदवार को कोटा कितना होना चाहिए? पंद्रह हज़ार एक का कोटा उसे छूना चाहिए। यदि वह पंद्रह हज़ार एक का कोटा छुएगा तभी वह विजयी उम्मीदवार घोषित होगा।
यहाँ तक तो अब आपको बात स्पष्ट हो गई। अब अगले कदम पे चलें। यदि पहली पसंद में सब स्थानों की पूर्ति नहीं हुई, तब क्या होगा? पहली पसंद में। पहली पसंद के आधार पे समझ लीजिए नौ में से पाँच स्थान भर गए, चार स्थान अभी भी खाली हैं तो क्या होगा? अब पहली पसंद वाले सब एग्जॉस्ट हो गए। अब कोई मत बचे नहीं है जिसमें पहली पसंद का कैंडिडेट बचा हो। तो निर्वाचित प्रत्याशियों के जो अतिरिक्त मत हैं, निर्वाचित प्रत्याशियों के जिन्होंने कोटा छू लिया है और विजयी घोषित हो गए हैं, उनके जो अतिरिक्त मत हैं, अतिरिक्त मतलब पंद्रह हज़ार एक से ज़्यादा उनको जो मत मिले हैं, किसी को पंद्रह हज़ार पचास मत मिले और वो विजयी है क्योंकि उसने कोटा छू लिया, पहली पसंद का था, तो उनचास जो अतिरिक्त मत हैं वो ट्रांसफ़र हो जाएँगे। निर्वाचित प्रत्याशियों के अतिरिक्त मत जो उसने न्यून, उसकी न्यूनतम संख्या से अधिक मिले हैं, उन पर अंकित दूसरी पसंद के अनुसार दूसरे अन्य प्रत्याशियों को स्थानांतरित कर दिया जाएगा। और यदि ऐसा फिर भी नहीं होता, इस पर भी पूरा नहीं बनता है, तो विजयी प्रत्याशियों की तीसरी, फिर चौथी, फिर पांचवी और इसी प्रकार अन्य प्रत्याशियों को तब तक दे दी जाती है। और यदि इसके बाद भी कुछ खाली बच जाता है तो जिन प्रत्याशियों को सबसे कम प्राप्त हुआ है, बारी बारी से असफल घोषित कर दिए जाते हैं और उनके मत दूसरी, तीसरी और चौथी पसंद के अनुसार हस्तांतरित किए जाते हैं। ये जो कॉम्प्लेक्सिटी है, इसको हम और आप जो शिक्षित हैं उनको भी समझने में समय लगता है। उदाहरण बारंबार इसके देने पड़ेंगे तब जाके समझ में आता है। कल्पना करिए देश के अंदरूनी इलाकों में, और कल्पना करिए उस समय के देश की, 1950 के भारत की, जब अशिक्षितों की संख्या बहुत ज़्यादा थी, क्या उनके लिए संभव था इस पद्धति को समझना और अपने मतदान, अपने वोट के प्रति न्याय करना? इसीलिए हमारे जो संविधान निर्माता थे, संविधान सभा के तत्कालीन में सदस्य थे, मेंबरान थे, उन्होंने इसीलिए सरल पद्धति को अपनाया, यद्यपि उसकी कुछ गलतियाँ हैं, खामियाँ हैं। तो सरल पद्धति को अपनाने के पीछे उद्देश्य और व्यवस्था क्या थी, ये भी स्पष्ट हो गया। और ये भी हम समझ गए कि ये वाली पद्धति, दूसरी वाली जो है समानुपातिक एकल पद्धति, ये कितनी कॉम्प्लेक्स है। हमें इसमें कॉम्प्लेक्स, इस कॉम्प्लेक्सिटी इसलिए और बढ़ जाती है कि यदि प्रथम, द्वितीय, तृतीय के बाद भी कुछ खाली स्थान भर जाता है तो क्या होता है, प्रत्याशियों को सबसे जो कम प्राप्त हुए हैं उन्हें असफल घोषित किया जाता है।
और उनके मत दूसरी, तीसरी और चौथी पसंद के हस्तांतरित किए जाते हैं। यह प्रक्रिया, ये जो तरीका है, ये तब तक जारी रहता है जब तक पूरे के पूरे दस स्थान नहीं भर जाते, नौ स्थान नहीं भर जाते, क्योंकि नौ वैकेंसी थी, जो उदाहरण मैंने दिया है उसमें। तो जब तक पूरे के पूरे नौ स्थान नहीं भर जाएँगे, ये प्रक्रिया ट्रांसफ़र करने की वोट की, मतदान की नहीं, मतगणना में मतों के ट्रांसफ़र करने की प्रक्रिया चलती रहेगी। इस प्रकार इस पद्धति में हम देखते हैं कि प्रत्येक मतदाता का मत किसी न किसी प्रतिनिधि को मिलता ही है। प्रतिनिधि को मिलता है मतलब विजयी उम्मीदवार को मिलता है। इसके मतलब ये कि हर मतदाता का मत बेकार नहीं जाता, किसी भी मतदाता का मत बेकार नहीं जाता, उसका मत हमेशा विजयी कैंडिडेट को ही जाएगा, ये बात सुनिश्चित है इसमें। और ये इस चुनाव पद्धति की अच्छाई है। मतदाताओं के मत बेकार न जाना, अर्थात मतदाताओं के मन में ये भावना पैदा करता है कि वे बहुत जिम्मेदार हैं, जिम्मेदारी से चयन करना है उनको अपने प्रतिनिधियों का, और इसीलिए ये पद्धति अपनाई गई है। इसके अलावा इस पद्धति का एक और खासियत है कि प्रत्येक मतदाता जो अल्पसंख्यक का भी हो, उसकी पसंद का उम्मीदवार किसी न किसी रूप में आ जाता है, चाहे वो अल्पसंख्यक भी हो तो भी उसकी पसंद का उम्मीदवार आ जाएगा। तो जो सरल पद्धति के जो दोष थे, जिनका मैंने पूर्व में जिक्र किया, सरल पद्धति के दोष, first past the post system के दोष का जिनका मैंने जिक्र किया, ये लगभग सारे के सारे दोष इस समानुपातिक पद्धति से हटा दिए गए। इन दोषों का निराकरण कर दिया गया। इन दोषों को इस ऐसी पद्धति लाई गई कि इन दोषों की इनमें ये दोष नहीं है, और इसीलिए यह, ये पद्धति जो है सबसे ज़्यादा लोकप्रिय है, यद्यपि कॉम्प्लेक्स है। तो अब आप समझ गए होंगे दोनों पद्धतियों में तुलना करने पर कौन सी पद्धति ज़्यादा अच्छी है और क्यों, लेकिन फिर भी हमने क्यों ये पद्धति अपनाई है ये भी आपको स्पष्ट हो गया। अब हम आते हैं एकल प्रणाली में, प्रतिनिधित्व प्रणाली में दूसरा जो है सूची प्रणाली, जिसे कहते हैं अंग्रेजी में लिस्ट सिस्टम। लिस्ट सिस्टम क्या है? ये, ये वही समानुपातिक प्रणाली का दूसरा रूप है। तीसरा रूप तो हमने राज्यसभा में देख लिया जो भारत ने बनाया है।
आनुपातिक प्रतिनिधित्व का दूसरा रूप सूची प्रणाली कहलाती है, जिसके अंतर्गत देश को पूरे एक विशाल निर्वाचन क्षेत्रों में बांट देते हैं। निर्वाचन क्षेत्र जो होता है बहुसदस्यीय होता है और इस प्रणाली में जो भी उम्मीदवार लड़ते हैं चुनाव, उनके दलों के अनुसार अलग अलग सूची बना ली जाती है, दलों के अनुसार। अर्थात एक निर्वाचन क्षेत्र में जितने भी राजनीतिक दल चुनाव लड़ रहे हैं, उन सभी राजनीतिक दलों की अलग अलग सूची होती है। सूची के आधार पर चुनाव होता है। उस सूची में उतने ही उम्मीदवार जितने को उस निर्वाचन क्षेत्र से निर्वाचित होते हैं। कोई भी उम्मीदवार अकेला चुनाव नहीं लड़ता, वो दल के बल पर लड़ता है। उसे अपने दल, अपने ग्रुप के ही अनुसार चुनाव लड़ना है, ग्रुप में ही चुनाव लड़ना होता है, अकेले नहीं। ये इस चुनाव पद्धति की खासियत है। इसमें दल के प्रतिनिधि के रूप में वो चुनाव लड़ता है, अपने बल पर नहीं। जबकि सामान्य प्रतिनिधि जो सामान्य, जो वर्तमान में जो देश में चुनावी पद्धति है, उसमें उम्मीदवार खड़ा होता है और उम्मीदवार अपना प्रचार करता है और उस वोट उसको मिलते हैं जो दल को जाते हैं, लेकिन सूची पद्धति में वोट दल को मिलते हैं। कोई भी उम्मीदवार अकेला चुनाव नहीं लड़ेगा अपने दल के ग्रुप में। उसी प्रकार प्रत्येक मतदाता को भी चुनने वाले जो प्रतिनिधि हैं उसकी संख्या के बराबर मत देने का अधिकार है, किंतु मतदाता अपना मत व्यक्तिगत प्रत्याशी के लिए नहीं बल्कि दल के लिए, दल की सूची के लिए, दल की सूची के प्रत्याशियों के लिए वो डालता है। इस बात को फिर पकड़ लीजिए, मतदाता अपना मत व्यक्तिगत प्रत्याशी के लिए नहीं, जैसा कि सरल पद्धति में होता है, बल्कि वह अपना मत एक राजनीतिक दल की सूची के प्रत्याशियों के लिए डालता है। बहुत बड़ा अंतर है, इसीलिए इसे कहते हैं सूची लिस्ट, सूची सिस्टम, लिस्ट सिस्टम, जिसमें चुनाव लिस्ट के आधार पर करता है मतदाता, मतदान लिस्ट के आधार पर करता है, एकल पद्धति एक व्यक्ति के आधार पर नहीं, एक व्यक्ति, एक उम्मीदवार के आधार पर नहीं। उदाहरण के लिए किसी निर्वाचन क्षेत्र से 40 प्रतिनिधि निर्वाचित होते हैं, तो प्रत्येक राजनीतिक दल की सूची में 40-40 नाम उम्मीदवारों के होंगे। प्रत्येक मतदाता को 40 मत किसी एक सूची के उम्मीदवार को देने होंगे।
मतदाता ऐसा नहीं कर सकता कि वो पंद्रह किसी और को दे, एक दल को, और बटा हुआ पच्चीस दूसरे दल को दे, क्योंकि उसके अनुसार पंद्रह अच्छे कैंडिडेट इस दल में हैं और पच्चीस पहली पसंद के उसके कैंडिडेट दूसरे दल में हैं तो वो अपने वोट को तोड़ नहीं सकता। मत एक दल को देगा और दल का चयन उस दल के अंदर के उम्मीदवारों की सूची देखकर वो तय करेगा। उस सूची के अंदर उसकी पसंदगी और नापसंदगी मायने नहीं रखती। हाँ, ये ज़रूर वो देख सकता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसकी पहली पसंद किस राजनीतिक दल में हैं, उसको वो मत दे देगा। तो दल के अनुसार यहाँ पर मत, मतदान होता है, व्यक्ति के अनुसार नहीं। इसीलिए इसे कहते हैं दलीय सूची, लिस्ट सूची। जैसे हमने हरियाणा का उदाहरण का अध्ययन किया राज्यसभा के चुनाव के संबंध में, और उदाहरण के आधार पर हमने विस्तार से समझ लिया। अब यहाँ हम थोड़ा देखें इजराइल में लिस्ट सूची कैसे काम करती है। इजराइल का चुनाव जो है वह समानुपातिक प्रतिनिधित्व के तहत ही होता है, लेकिन दलीय राजनीति के आधार पर, लेकिन लिस्ट सूची के आधार पर। इजराइल में चुनाव के लिए समानुपातिक पद्धति अपनाई गई है, लेकिन जो वहाँ की विधायिका है जिसे नेसेट कहते हैं, K N E double S E T, Knesset, senate America की विधायिका को कहते हैं, याद रखेंगे, senate, S E double N E T, senate America की विधायिका को, और इसका उल्टा उच्चारण है नेसेट, इजराइल की विधायिका को। इजराइल की विधायिका में चार वर्ष में चुनाव होते हैं और चार वर्षों के बाद जब चुनाव होता है तो क्या होता है कि राजनीतिक दल अपने प्रत्याशियों की एक सूची जारी करता है और बताता है कि हमारे दल के ये लोग उम्मीदवार हैं, और ये मतदान व्यक्तियों के आधार पर नहीं होता। उस सूची को देखकर मतदाता तय करता है कि इस सूची में उसकी पहली पसंद के लोग हैं ज़्यादा दूसरे दल की तुलना में। मतदाता को लगता है कि इस सूची के आधार पर ऐसा उसको लगता है कि यह दल, इस दल के विचार, इस दल की सोच आदि बेहतर है, तो वह दल को वोट देगा, व्यक्ति को नहीं, दल को। प्रत्येक पार्टी को प्राप्त वोटों के अनुपात में ही विधायिका में सीटें मिलती हैं।
इससे क्या होता है कि जनाधार वाली छोटी पार्टियाँ भी जो हैं, उन्हें विधायिका में प्रतिनिधित्व मिल जाता है। ये यहाँ की एक बहुत बड़ी अच्छाई है, जो कि सरल पद्धति में संभव नहीं हो पा रहा। जब मैंने फ़र्स्ट पास द पोस्ट पद्धति की चर्चा की थी, उसका दोष बताते हुए मैंने कहा था, छोटे राजनीतिक दल, कम शक्ति वाले राजनीतिक दल, वे बड़े दलों के सामने संभल नहीं पाते, टिक नहीं पाते। तो लोकतंत्र एक तरह के ऐसे देशों में लोकतंत्र जो है बड़ी पार्टियों का तंत्र हो जाता है। इस दोष को इजराइल की इस पद्धति ने दूर किया है और उसमें क्या होता है कि छोटी पार्टियाँ भी नेसेट में, यानी वहाँ की विधायिका में अपना प्रतिनिधित्व देने में सफल होती हैं। शर्त यह है कि विधायिका में मिनिमम एक दशमलव पाँच प्रतिशत वोट मिले, ये एक शर्त ज़रूर लगा दी है। पर एक दशमलव पाँच प्रतिशत वोट यदि मिलता है तो कितने भी छोटे दल आप क्यों ना हो, आपके प्रतिनिधित्व की बहुत संभावना है विधायिका में, जो कि अन्य पद्धतियों में कमोबेश बड़ी दिक्कत होती है छोटे दलों को अपने को उभारने में। उदय तो होता है, लेकिन उतनी ही जल्दी उनका सूर्यास्त भी हो जाता है। यदि हम ये नीचे वाली सारणी देखें तो 2003 के नेसेट चुनाव के परिणाम देखो थोड़ा। 2003 के नेसेट के चुनाव परिणाम, इस आधार पर आप ये पता लगा सकते हैं कि विभिन्न पार्टियों को कितने प्रतिशत वोट मिले हैं। अर्थात सीटों की संख्या देखकर आप वोटों के पाए गए प्रतिशत को पता लगा सकते हैं। जबकि भारत में जो पद्धति है उसमें मतदान के प्रतिशत और सीटों की संख्या में कोई मेल जोल नहीं होता। किसी भी तरह का निष्कर्ष निकालना संबंधों में खतरे से खाली नहीं है। लेकिन यहाँ इजराइल में दोनों के बीच में अच्छा संबंध है, दोनों के प्रोपोर्शनेट है। जितनी सीटें मिली प्रतिशत का अनुमान भी, सीटों का प्रतिशत भी स्पष्ट कर देगा, मतों का प्रतिशत भी स्पष्ट हो जाएगा। इजराइल की जो सबसे बड़ी पार्टी है, सबसे प्रसिद्ध, वो उसका नाम है लिकुड। लिकुड पार्टी, उसे सैंतीस सीट मिली है। सैंतीस सीट का प्रतिशत निकालिए और आपको मतों का प्रतिशत भी मिल जाएगा। फिर बाकी अन्य दलों को आप देख सकते हैं और आप पाएँगे कि लिकुड जो है वह सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के रूप में सामने आई है।
कुल सीटें 120 कितनी है? 120 लिक्विड पार्टी को 37 वहीं लेबर और शिनुई पार्टी को 19 और 15 और बाकी अन्य दलों को 6 4 इस संख्या को देखकर आप मतों का प्रतिशत और पाई गई सीटों का प्रतिशत निकाल सकते हैं। सीटों का प्रतिशत निकालने के लिए 120 की संख्या तो आपको दिख ही रही है। अब उसके आधार पर मतों का प्रतिशत भी निकल सकता है। तो ये बड़ा सरल तरीका है और प्रतिनिधित्व भी प्रपोर्शनेट छोटे दलों को भी मिल जाता है। अब हम आते हैं इसी को लेकर कुछ और जानकारी। सब दलों के जो अलग अलग मत हैं, उसको गिन लिया गया। उसके पश्चात एकल संक्रमित ट्रांसफरेबल वोट के तहत निश्चित संख्या का कोटा तय किया गया। कोटा निकाल लिया गया, वही फॉर्मूले से जो पहले बताया गया था। अब ये कोटा जब तय हो जाता है तो कोटा मालूम होने के पश्चात डाले गए वोटों की संख्या में निर्वाचित होने वाले प्रत्याशियों का भाग दिया जाता है और जो भागफल आता है उसमें एक जोड़ दिया जाता है। ये इजराइल की पद्धति है। अर्थात कोटा यहाँ भी रहेगा और कोटा निकालने का तरीका वही है जो पूर्व में बताया गया है। भागफल में एक जोड़ दो तो आपको कोटा मिल जाता है, जिसे हिंदी में निर्वाचन अंक कहते हैं। यानी निर्वाचित होने के लिए जो न्यूनतम अंक चाहिए वह निर्वाचन अंक या कोटा। इसके बाद एक दल द्वारा प्राप्त मतों की संख्या में निर्वाचन अंक को भाग दिया जाता है और जो भाग आता है वही दल की संख्या होती है, निर्वाचित सदस्यों की संख्या होती है। ये जो प्रणाली है इजराइल वाली, ये स्कैंडिनेवियन देशों में काफ़ी है। अर्थात डेनमार्क में तो थी ही, मैंने बताया, नॉर्वे, फ्रांस, स्वीडन, बेल्जियम, जहाँ पर यह पद्धति अपनाई जा रही है चुनाव के लिए, लोकतांत्रिक चुनाव के लिए। और ये जो पद्धति है ये ज़्यादा लोकतांत्रिक है बनाम भारत, अमेरिका, ब्रिटेन की लोकतांत्रिक पद्धति के, क्योंकि इसमें वोट ट्रांसफ़र भी होते हैं, वोट बेकार नहीं जाते मतदान के, मतदाता के, और तो और पहली पसंद को ही विजयी घोषित करते हैं।
एक निश्चित कोटा होने के कारण यह भी सुनिश्चित है कि न्यूनतम इतने मत तो मिले भाई। भारत की स्थिति में कई बार ऐसा भी हुआ जैसा आपने देखा, एक प्रतिशत मत पाकर सात सीटें ले लेना, सात प्रतिशत मत पाकर भी दो ही सीटों पर संतुष्ट होना। वेस्ट बंगाल में जो चुनाव हुए उसमें तृणमूल कांग्रेस को तो बहुत कम सीटों के प्रतिशत के बावजूद 22 सीटें मिल गई। तो ये जो डिस्प्रपोर्शनेट जो प्रतिनिधित्व हो जाता है उससे बचा जा सकता है इस पद्धति में, और इसीलिए ये पद्धति इन देशों में बखूबी सफलतापूर्वक चल रही है और ज़्यादा लोकतांत्रिक भी है। इतना जानने के बाद अब आप समझ गए होंगे इस पद्धति की अच्छाइयाँ क्या हैं और बुराइयाँ भी थोड़ी बहुत समझ में आ गई होंगी। जैसा मैंने पहली पद्धति के बारे में गुण और दुर्गुण की बात की थी, ऐसे यहाँ पर भी अब इसी क्रम में हम आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के गुणों को देखें। तो पहला गुण इसका ये है कि ये वास्तव में लोकतांत्रिक है। लोकतांत्रिक व्यवस्थापिका का निर्माण वास्तव में ये प्रजातांत्रिक है, क्योंकि इसमें सभी वर्गों को उचित प्रतिनिधित्व मिलता है, अनुपात में मिलता है, अल्पसंख्यकों को भी शासन में भाग लेने का अवसर मिलता है, अन्यथा उनकी कोई सुनवाई नहीं होती। तो ये एक बहुत बड़ा इसका आ, इसका गुण है, सगुण है। दूसरा अच्छा गुण इस पद्धति का है अल्पसंख्यक। पहले जो मैंने बताया उसमें अल्पसंख्यकों की आवाज़ शासन तक पहुंचती है। दूसरे में यह है कि अल्प, दूसरा जो अच्छी बात है इस पद्धति की कि ऐसी स्थिति में अल्पसंख्यक जो है वो अपने को सुरक्षित महसूस करता है। तो दूसरा बिंदु है अल्पसंख्यकों में उचित सुरक्षा की भावना। इस पद्धति में क्योंकि उन्हें उचित प्रतिनिधित्व मिल जाता है, व्यवस्थापिका में, विधानमंडल में, वहाँ की संसद में प्रत्येक वर्ग को उसकी शक्ति और अनुपात में प्रतिनिधित्व मिल जाता है, तो उतनी उसे वहाँ ताकत भी मिल जाती है, जिसके बल पर अल्पसंख्यक जो हैं अपने को तुलनात्मक दृष्टि से बहुत सुरक्षित महसूस करता है। उसे लगता है कि संसद में या विधायिका में या विधानमंडल में उसकी आवाज़ उठाने, उसका पक्ष उठाने और उसकी समस्याओं के निराकरण के लिए प्रतिनिधि हैं जो उसी के अपने समाज के हैं, अपने तबके के हैं। इसलिए बहुत बड़ी सुरक्षा की भावना उसे अल्पसंख्यकों को देता है। और इसीलिए आप देखेंगे कि जिन देशों में ये प्रणाली लागू है वहाँ पर अल्पसंख्यकों और बहुसंख्यकों के बीच में किसी भी तरह का तनाव या आ, किसी तरह का अवसाद, दुख नहीं है।
ये जो दो गुण बताए गए हैं, ये स्वयं में इतने भारी हैं कि बड़ा स्पष्ट है कि समानुपातिक पद्धति फर्स्ट पास द पोस्ट पद्धति की तुलना में बहुत अच्छी है। और इसलिए यदि हम बाकी गुणों को ध्यान में भी न रखें तो भी समानुपातिक पद्धति कहीं बीस ही बैठती है फर्स्ट पास द पोस्ट पद्धति की तुलना में। लेकिन फिर भी चूँकि हम गुणों की बात कर रहे हैं, हम तीसरे, चौथे, पांचवें गुणों को भी जरा देखें कि समानुपातिक पद्धति में और ऐसी क्या अच्छाइयाँ हैं। तीसरी अच्छाई है, विभिन्न जातियों और वर्गों के लिए उपयुक्त है। ये उसी अल्पसंख्यक के मुद्दे पर ही तीसरे गुण को हम दूसरे ढंग से देखें, जिस देश में अनेक जातियाँ हों, जिस देश में अनेक वर्ग हों, उनके लिए एक खास है पद्धति, क्योंकि इस प्रणाली में सभी वर्गों को आनुपातिक दृष्टि से प्रतिनिधित्व मिल जाता है, सभी जातियों को। और वर्गों को भी संख्या के अनुपात में प्रतिनिधित्व प्राप्त हो जाता है। कुल मिलाकर प्रत्येक वर्ग को अनुपात के अनुसार प्रतिनिधित्व मिल जाता है। और इस बात को जॉन स्टुअर्ट मिल ने बारंबार कहा है कि इस पद्धति की ये बहुत बड़ी अच्छाई है। और यदि ऐसा होता है इस पद्धति में जो होता है तो सुरक्षा की भावना मजबूत रहती है। उसके अलावा अल्पसंख्यक अपने को अल्पसंख्यक महसूस नहीं करता, क्योंकि वह भी अपना प्रतिनिधित्व विधानमंडल में पाता है, देखता है। चौथी अच्छी बात कि इस पद्धति में जो अतिरिक्त वोट हैं, अतिरिक्त मत, विजयी कैंडिडेट द्वारा पाए गए अतिरिक्त मत ट्रांसफ़र हो जाते हैं। इसके मायने ये हुए, और ट्रांसफ़र तब तक होते हैं जब तक कि उसके मत विजयी कैंडिडेट को ना जाएं। मतलब हर वोट विजयी कैंडिडेट को ही जाता है। दूसरे शब्दों में चौथी इसकी अच्छाई है, मत व्यर्थ नहीं जाते। इस पद्धति में ये बिल्कुल सुनिश्चित है कि मतदाता का वोट व्यर्थ नहीं जाएगा। मतदाता कौन है? मतदाता भारत की स्थिति में विधानसभा इस पद्धति में, और अन्य देशों में जनता। व्यर्थ क्यों नहीं जाता? क्योंकि निर्वाचित प्रतिनिधि के अतिरिक्त मत जो हैं, जो कोटे से ऊपर हैं, कोटे से ज़्यादा हैं, वे दूसरे उम्मीदवारों को तब तक जाते हैं जब तक कि सारी सीटें ना भर जाएं।
तो मतदाता की पसंद के अनुसार ही वे स्थानांतरित होते रहेंगे। ये इसकी बहुत बड़ी अच्छाई है। पांचवी अच्छाई, तानाशाही का भय इसमें कतई नहीं। आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली में बहुमत तानाशाह नहीं हो सकता, क्योंकि चुनाव में किसी भी एक दल को पूर्ण बहुमत प्राप्त नहीं होता। सभी दल को कुछ न कुछ स्थान अवश्य मिलता है और इसीलिए व्यवस्थापिका में जिसका काम है विधायिका के आदेशों, योजनाओं को क्रियान्वित करना, उसमें किसी भी दल की उसके ऊपर निरंकुशता नहीं रहेगी। कोई भी दल व्यवस्थापिका पर हावी नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि सभी दलों को कुछ न कुछ स्थान अवश्य मिला हुआ है। किसी एक दल को पूर्ण बहुमत कभी नहीं मिल सकता।